बिना रियाज के सिंगर कैसे बने? महनत बिलकुल न करनी पड़े और काम हमारा पूरा हो जाए सवेरे न उठना पड़े शाम दो पहर में थोड़ा बहुत गालिया गुनगुनालिया और काम हो जाए सिंगर बन जाए मस्त वाले और लोग बसंद करने लग जाए फेम मिल जाए, प्रसिध्धी मिल जाए लेकिन साधना न करनी पड़े, सिध्धी न करनी पड़े क्या इसका भी कोई तरीखा होता है? क्या कोई रस्ता है? शॉटकट है क्या कोई? ये सवाल आप ही लोगों के हैं आपको अगर लग रहा हो कि कैसे अजीब और घरीब टॉपिकों पर मैं वीडियो बनाता रहता हूँ तो माफ कीजिए मेरे दिमाग की उपज नहीं है ये ये विद्यारतियों के दिमाग की उपज है जैसे एक छोटा बच्चा उल्टे फुल्टे अजीब और घरीब सवाल करता है न उसी प्रकार से हमारे जो विद्यारति गण है वो अजीब और घरीब सवाल करते हैं होता है न कि आसान रस्ता ढूड़ने की कोशश करते हैं तो कई बार एक नया रस्ता भी निकल के आ जाता है एक नई चीज भी जानने को मिल जाती है मुझे भी और आप सभी लोगों को भी जानने को मिल जाएगी तो आईए पूरा वीडियो देखिए और जानिए कि क्या ऐसा भी कोई तरीखा है कि बिना रियाज के सिंगर बना जा सके सबसे पहले तो इस शब्द सिंगर इसके मीनिंग जान लेते है गायक कौन होता है जो गाना गाता है वो गायक है जो वाद्य बजाता है वो वादक है जो नृत्य करता है वो नर्तक है गायक तो आप सभी हैं आप सभी लोग गाना गाते हैं और मुझे नहीं लगता कि बहुत से लोग, जादतर लोग रयाज भी करते होंगे सवेरे उठते होंगे, ओम लगाते होंगे, सा लगाते होंगे, अलंकार गाते होंगे रागों का अध्यायन करते होंगे, बंदिशें गाते होंगे, राग का विस्तार करते होंगे ऐसे जादातर लोग नहीं है क्या वो सिंगर नहीं है? बिल्कुल है? अच्छे सिंगर है क्या? यहाँ प्रश्ण है और यही वो प्रश्ण है जिसका उत्तर हम लोग यहाँ ढूंड रहे हैं बिना रियाज के सिंगर बना जा सकता है अच्छा संगर नहीं बना जा सकता और ये मैं नहीं कह रहा हूँ क्योंकि लोग कहेंगे कि आप कितने अच्छे संगरों फिर आपने कितना रियाज कर लिया ये हमारी सबसे बड़ी जो खास बात है मुनश्यों की वो यही है कि जैसे ही जिम वाले के वहाँ जाएंगे वो बता रहा है कि यही एक्सरसाइस करो बॉडी आपकी तंदरुस्त हो जाएगी सबसे पहली निजर आपकी उस पर पड़ेगी आपकी क्यों नहीं बनी फिर एक नहीं गुरू कहे सो कर करे सो न कर ऐसी कहवत है शास्त्री संगीत में सुनी है मैंने तो आप लोगों ने भी अगर यह कहवत सुनी होता है कि गुरू जो कहते हैं वो करना चाहिए जो करते हैं आविश्यक नहीं है कि वो करना ही हो मैं कोशश करता हूँ आप सभी लोगों को बताने की जो कुछ मैंने सीखा है जो मेरे गुरुजनों ने बताया उसको साहयक रूप में आप तक पहुँचाने की तो बिना रियाज के सिंगर बनने की जो ट्रिक है आप लोग भूंड रहे हैं जरा सोचिए कर्सिव हैंड राइटिंग की प्रैक्टिस करते थे हम जब बहुत छोटे छोटे थे तो अक्षर बनाने की अभ्यास होता था अगर वो अभ्यास ठीक से न हो तो हमारी हैंड राइटिंग भी कोई नहीं पैचान सकता है नहीं हम खुद देख पाएंगे वर्ण बनाने की खुबसूरती हमारे उंगलियों में होती ही नहीं अगर हमने अभ्यास नहीं किया होता था किचन में खाना बनाने का अभ्यास होता है रोटी किस तरह से बेलनी हैं उसका अभ्यास होता है कपड़े किस तरह से पहनने हैं रोजाना हम वही शर्ट के बटन लगाते हैं अब भ्यास हो रहा है रियाज हो रहा है बिना किसी भी चीज़ को दोहराए रिपीटीशन करे बार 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 किये पूरा सिलिवस होने के बाद बिना रिवीजन किये काम नहीं बनता है तो संगीत में कैसे बन जाएगा कि बिना रियाज किये आप सिंगर बन जाएगे अच्छे सिंगर बन जाएगे मैंने अभी हाल ही में एक वीडियो दिया था जिसमें मैंने बताया कि सिरफ पांच मिनिट रियाज करना है तो उसमें मैंने बताया है कैसे आप अपने आपको वो होता ना 3D8 वाला आलेज वेल बोलके बेवखुफ बना सकते हैं तो ये 5 मिन रियाज वही है कि आप अपने आपको जो डर है आपका क्या रियाज इतने घंटों का रियाज नहीं होगा इतने सालों के लिए सीखना नहीं होगा बाबा तो हम अपने आपको बेवखुफ बनाने के लिए जिते हैं 5 मिनट का ही तो करना है जादा करना ही नहीं बैट तो सही एक बार वो जब मैंने वीडियो निकाला तो लोगों के सवाल यहां तक पहुँच गए जब मैंने कहा तीन घंटा रियाज तब लोगों ने और कम मागा जब मैंने बोल दिया चलिए ठीक है देड़ घंटा कर लीजिए और कम मागा जब कहा कि ठीक है कमजगम रोज का आधा घंटा तो दीजिए और कम मागा जैसे ही कहा दिया पांच मिनिट कीजिए अब यहाँ पर आ गए कि बिना रियाज करे हो जाएगा क्या मतलब जितनी सहूलियत आप व्यक्ति को दे रहे हैं वो खींचे जा रहा है करना ही न पड़े ऐसा कुछ बता दो जैसा कि मैंने कुछ वक्त पहले वीडियो दिया था कुछ लोगों की ये भी मानिता है कि रियाज करने की कोई जरूरत नहीं गाने गाते हैं ये काम हो जादा है हम तो भई प्रोग्राम करते हैं रोजाना गाना गाते हैं शोज करते हैं तो रियाज की क्या जरूरत है? तब मैंने ऐसे लोगों को समझाया था रियाज का अर्थ रियाज का अर्थ सिर्फ दोहराना नहीं होता है रियाज यानि वर्जश है, यानि exercise है जिससे गेन होता है जब आप सा लगा रहे हैं जब सा लग रहा है उसमें सांस की जो प्रक्रिया जा रही है उसमें पंच की जो प्रक्रिया जा रही है जिस वजन से आप वस्वर लगा रहे हैं उस सामें दम की वृद्धी हो रही है कुछ गेन कर रहे हैं जब जिम में आप ट्रेडमिल पर दोड़ते हैं और एक ऐसे ही कुत्ते से भागने के लिए कुत्ते से बचने के लिए कुत्ता आपके पीछे दोड रहा है और आप दोड रहे हैं उन दोनों दोडों में फर्क होता है है कि नहीं आपने घर में एक पलंग इधर से उधर खिसकाया और जिम में जाके दंड बैठक लगाई दोनों में फर्क है आप बोलो अरे मेरी तो एक्सरसाइस हो गई मेरा तो अभ्यास हो गया रियास हो गया देखिए बाड़ी बड़ी बन गई अपनी तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जिम या एक्सरसाइस का ये मतलब तो बाद में है कि शरीर बाहरी रूप से दिखे बलकी बलकी यानि थोड़ा बलक में यानि वजणदार दिखे ये बाद में आता है अर्थ सर्व प्रथम जो इसका अर्थ होता है वो है आंत्रिक आंत्रिक वृद्धी हुई है कि नि internal जो strength है वो बढ़ी या नहीं बढ़ी strength, stamina, endurance ये सारी चीज़ें बढ़ी या नहीं बढ़ी है यही रियाज में भी है रियाज का ये मतलब नहीं कि गला कितना तेज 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 चल रहा है वो तो रियाज का अर्थ होता ही है secondary secondary पहला जो अर्थ है रियाज के फाइदे मैंने एक बार एक वीडियो में बताया था उसमें यही समझाया था कि रियाज का मतलब सांस बढ़ी के नहीं बढ़ी आवाज एक साह लगाया उसमें वजन आया की नहीं, दम आया की नहीं नर्म है की नहीं मधुर है की नहीं, सच्चा है की नहीं क्योंकि रियाज एक फार्सी भाषा का शब्द है रियाजत कहते हैं पूजा होती है रियाज का सिर्फ मतलब गले को चलाना नहीं होता रियाज करना मतलब उसमें spiritualism जुड़ा है, अध्यात में जुड़ा है हमको लगता है अभ्यास का उर्दू या फार्सी ट्रांसलेशन अनुबाद है रियाज, exercise या practice को हम हिंदी में अभ्यास कहते हैं और अभ्यास को ही फार्सी में या उर्दू में रियाज कहते हैं ऐसा नहीं है रियाज में spiritualism भी है, इबादत है, पूजा जुड़ी हुई है जिसे हम हिंदी में या संस्कृत में कहें साधना कहते हैं साधना में और अभ्यास में पुनुरावृत्ती या दोहराना बार-बार उसकी आवृत्ती करना, repetition करना उसमें और साधना में फर्क होता है ऐसा नहीं कि भी मैं गायत्री मंत्र के साधना कर रहा हूँ तो बस उस मंत्र को बार-बार-बार तोते की तरह रट-रट-रट के repeat करता रहा हूँ उसमें सजग अगर मैं नहीं हूँ, aware नहीं हूँ उस मंत्र का भाव मुझे नहीं पता है तो उसका असर नहीं हो रहा है मैं साधना नहीं कर रहा हूँ तब रियाज होता है वरना गला तो चल जाता है गला बहुतों का चलता है स्वर बहुतों का लगता है यहां कितनों का चूता है और यहां भी जब हम सच्चे हैं तो ही हमें सच्चे सुर की पहचान है हमें लगा रहे वहां कितना भावपूर्ण स्वर लगाया है वो तो ये कुछ बाते हैं जो मैं आपको हमेशा बताता रहता हूँ जिसमें यही बोला है मैंने कि जल्दबाजी नहीं है कोई शॉटकट है ही नहीं रियास करने से कतराते हैं लोग जल्दी जल्दी आगे बढ़ना चाहते हैं लोग लेकिन सोचिए न लिखने का भी जब अभ्यास करना पड़ता है बार बार उन्ही पुनरावृत्ती एक ही अक्षर को आप देखते थे पहले कॉपी आती थी ए ए ए ए बनाई जा रहे हैं डॉट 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 पे तब जाके आज हम फ्लुएंटली लिख पाते हैं तो बिन रियाज के कैसे हो जाएगा अब हाँ ये सवाल जरूर है कि कम रियाज करना पड़े और काम बन जाए चलो इस सवाल का मैं फिर भी जवाब दे सकता हूँ कि हाँ ठीक है कम करिए जादा मत कीजिए कहा तो जो हमारे गुरुजन है या गुणी जन है उन्होंने तो बहुत घंटों का रियाज बताया पंदराओ घंटे हैं तस-दस घंटे लगे हुए हैं लेकिन आपकी लाइफ में संगीत की उतनी एहमियत नहीं या फिर आपके ओपर जिम्मदारियां दूसरी हैं तो कम कर सकते हो ठीक है दिन का आधा गंटा एक गंटा दिया पूरे दिन का 24 गंटे में से 24 गंटे में से सिर्फ आधा गंटा एक गंटा मागा वो तो दे सकते हो अब उसमें ऐसी चीज़ें करो जिससे वृद्धी हो लेकिन वही है न फिर जब चीज़ें जो गा रहे हैं उनकी रिपिटेशन कब होगी अब मैं रियाज करूँ या जो लेसन दिया गया उसका अभ्यास करूँ उसे दोहराओं तो कितना कम समय चाहिए आपको आपने स्कूल में इतने जादा घंटे दे दिये और वहाँ निरर्थक कुछ भी नहीं सीखा क्योंकि जो सिखाया जा रहा था उसे सजगता से तो हमने सुना या अपनाया नहीं बस उसे रट रट के डिगरी तो इखटी कर ली हमने यही गाम संगीत के साथ करना है क्या तो मेरे जो विद्यारती हैं मेरी उनसे दरखास्त है कि कौन है वो क्या वो संगीत सीखने आये हैं या उसी तरह से रटने जैसे वो विद्याला इसे निकल चुके हैं डिगरीयां लेकर क्या वही वाली एजुकेशन चाहिए इतने घंटे का, ये ये चीज़ों का ख्याल रखे पूरी रियाज के उपर प्लेलिस्ट बनाई मैंने जिसमें बताया कि फाइदे, नुखसान कैसे करना है कब करना है, क्यों करना है ये ख्याल रखो, वो ध्यान रखो, ये ध्यान रखो अच्छा, फालतू चीज़ों में तो हम बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रख लेंगे कपड़े कैसे पहनने, उसका पूरा ध्यान रहता है कि इस ड्रेस के साथ ये मैच करेगा की ने करेगा, इसके साथ ये मैच करेगा की ने करेगा खाने में इसके साथ ये खाते हैं जादा अच्छा जमेगा ये सारी चीज़ों में ध्यान रहता है ये सारी चीज़ों को याद नहीं रखना पड़ता है ये तो मज़ा आता है ना इसमें करने में लेकिन यही अगर मैंने कह दिया कि रियास करते समय ये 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 चीजों का सजग रहो ध्यान रहो यहां ये मिस्टेक होई वहां मैं मिस्टेक होई वो नहीं होता हमसे क्योंकि उसमें मेहनज जादा लगती है तो मत करें रियास खलत करने से बहतर है मत करें मैं तो यही आपको सला दूँँगा वरना क्या होगा गलत रियाज करेंगे जो जो चीजें बताई गए उनका ख्याल नहीं रखेंगे और फिर इल्जाम आएगा गुरूँ उपर कि उनका बताया हुआ रियाज था भई असर तो कुछ हुआ नहीं ये तो फाल तो ही बोलते रहते है डॉक्टर पर इल्जाम आजाता है अरे भई उनकी दवाई बेकार है अरे दवाई बेकार नहीं है उन्होंने जो तरीके बतायते परहेज बतायते रखने को वो तुम से हुए नहीं सच बोलो ना गिरेब हमें जाको ना तो जब सामने वाला ये सवाल कर सकता है कि बिना रियाज की सिंगर कैसे बने फिर वो सिंगर तो नहीं बन सकता मेरी नजर में चलिए खेर ऐसे ही बताते रहेंगे कुछ-कुछ बाते हैं आप लोगों के टॉपिक्स तो आते ही रहते हैं आप लोगों के अजीब औ खरीब सवाल हैं लेकिन मैं कोशश करूँगा कि मैं अपनी और से अपने गुरुओं की ओर से सही जवाब आप तक पहुँचाता रहूँ तो बिना रियाज के नहीं होने वाला है रियाज तो करना पड़ेगा कम ही सही मगर करना जरूर पड़ेगा और सवेरे ही करना पड़ेगा माफ कीजिए इसका कोई अल्टरनेट नहीं है शुक्रिया